3 दिसंबर साल 2021 को बड़े परदे पर रिलीज हुई तरप फिल्म से बॉलिवुड इंडस्ट्री में डेब्यू करने वाले अभिनेता अहान शेटी ने जिस तरह से अपनी पहली ही फिल्म में अपनी आक्टिंग, आक्शन और डायलोग बाजी को परदे पर पेश किया है जिस साउथ इंडस्ट्री के डारेक्टर भी तरप फिल्म की सेंसेक्स देखकर अहान शेटी को अपनी फिल्मों में काम दे रहे हैं तो आएए हम आपको वीडियो में इन्ही सब सवालों से रूबरू करवाते हैं पर उससे पहले आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें बॉलिवुड के दिगज अभिनेता सुनेर शेटी के बेटे अहान शेटी ने हाली में अपनी फिल्म तडप से बॉलिवुड इंडस्ट्री में डेब्यू किया है जिसमें इन्हों ने अक्टरिस तारस उतारिया के साथ बेहद खूबसूरत केमेस्ट्री शेयर की है जिसे दर्शकों ने काफी पसंद भी किया है साथ ही फिल्म में इनकी एक्टिंग और डायलोग को भी दर्शकों ने काफी पसंद किया है जिसके चलते ये फिल्म भी सूपर हिट साबित हो गई है और इस फिल्म की कहानी देख कर बॉलिवुड इंडस्ट्री ही नहीं बलकि साउथ कई डायरेक्टर अहान शेटी को अपनी फिल्मों में काम करने का ओफर दे चुके हैं जी हाँ आपने बिल्कुल सही सुना बता दें कि तड़फ फिल्म में मुख्य किरदार निभा कर मशूर हुए अभिनेता अहान को देख कर साउथ इंडस्ट्री के मशूर डायरेक्टर आ रही हैं कि इनके अलावा भी साउथ इंडस्ट्री की मशूर डायरेक्टर प्रशांत नील भी अभिनेता अहान के साथ अपनी एक फिल्म साइन करना चाहते हैं जी हाँ ये भी अपने एक सूपर हिट फिल्म इनके साथ करना चाहते हैं ताकि वो भी तडब फिल्म की तरह पूरी जानकारी हमारे सामने नहीं आई है कि क्या सच में अहान अपनी नेक्स्ट फिल्म साउथ इंडस्री के मशूर डारेक्टर के साथ करने वाले हैं। और इसी तरह की वीडियोज को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।